हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हो आप सब? मैं आपका दोस्त बबलू सिंह चौहान इस वीडियो के ऊपर आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं मोटोरोला ई प्लस के बारे में। e7 plus का मोबाइल जो अभी भी मार्केट के अंदर लॉन्च हुआ है e7 plus के बारे में। तो ये मोबाइल अगर आप लेने के बारे में सोच रहे हो तो ये वीडियो पूरा देखिए, क्योंकि इसके अंदर मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ बताऊंगा जिससे आप मोबाइल को लेना भी चाहोगे प्लस नहीं भी लेना चाहोगे, क्योंकि इसके अंदर ऐसा कुछ खास है दोस्तों जो माइनस पॉइंट, बहुत बड़ा माइनस पॉइंट है, वो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको ये मोबाइल दस हज़ार के लगभग मिल रहा है, तो आप इतने पैसे इन्वेस्ट करना चाहोगे या नहीं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मोबाइल के प्लस पॉइंट के बारे में। तो मोबाइल का जो दोस्तों वेरिएंट है फोर जी बी प्लस चौंसठ जी बी आपको मिलने वाला है। और फ़ोन की डिस्प्ले की बात करें तो दोस्तों 6.5 की एच डी प्लस डिस्प्ले मिलने वाली है। इसके अंदर कोई सुपर डिस्प्ले नहीं है, सुपर एनिमल डिस्प्ले नहीं है, सिर्फ एच डी प्लस डिस्प्ले है, तो ठीक ठाक डिस्प्ले है दोस्तों। और प्लस फ़ोन की जो बैटरी है वो काफ़ी शानदार बैटरी है, क्योंकि पाँच हज़ार एम एच की आपको इसके अंदर बैटरी मिलने वाला है, लेकिन कोई फास्ट चार्जर नहीं है, तो इसका कुछ इतना बेनिफिट नहीं है। आपको फ़ोन लगभग दो घंटे के अंदर चार्ज करके दे देगा, लेकिन फास्ट चार्जर इसके अंदर नहीं तो मिलता नहीं, फास्ट चार्जर सपोर्ट करता है फ़ोन। तो ये दोस्तों कुछ माइनस पॉइंट है इसका, क्योंकि बैटरी तो अच्छी है लेकिन फास्ट चार्जर नहीं है। तो दस हज़ार नौ हज़ार पाँच सौ के लगभग इसकी price है दोस्तों, नौ हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये इसकी price है फ़ोन की। एंड्रॉयड टेन के ऊपर ये फ़ोन अवेलेबल है दोस्तों। और अब फ़ोन के कैमरे की बात कर लेते हैं जो काफ़ी हाईलाइट हो रहा है। तो फ़ोन का कैमरा काफ़ी ठीक ठाक है दोस्तों। फ्रंट कैमरा आठ मेगापिक्सल का और जो प्राइमरी कैमरा है पीछे का वो forty eight plus two megapixel का है। तो कैमरे में ज़्यादा शिकायत नहीं है दोस्तों, अच्छा खासा कैमरा आपको इसके अंदर मिलने वाला है। फ़ोन के अंदर आपको फिंगरप्रिंट भी दिखने वाला है। तो अब दोस्तों हम सबसे लास्ट में इसके माइनस पॉइंट की बात करते हैं। अगर आप pubg खेलने के लिए फ़ोन ले रहे हो या कुछ हेवी यूज़र हो, काफ़ी कुछ ज़्यादा फ़ोन यूज़ करने वाले हो, काफ़ी हेवी यूज़र हो, तो ये फ़ोन आपके लिए बेस्ट नहीं है। इससे अच्छा आपको फ़ोन नार्जो मिल जाएगा जो रियलमी का अभी भी लॉन्च हुआ है। तो दोस्तों इस फ़ोन का जो प्रोसेसर है, फ़ोन का सबसे मेन पार्ट होता है दोस्तों फ़ोन का दिमाग, जो दिमाग को हम बोलते हैं प्रोसेसर। फ़ोन का प्रोसेसर इसके अंदर आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का फोर सिक्सटी चार सौ साठ प्रोसेसर मिल रहा है, जो कि काफ़ी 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 लो है दोस्तों, क्योंकि ये प्रोसेसर इतना मजबूत नहीं है। ये आपको फ़ोन को काफ़ी ज़्यादा हीट करेगा, काफ़ी ज़्यादा गर्म करेगा और आपको फ़ोन अगर ज़्यादा यूज़ करोगे, ज़्यादा pubg खेलोगे तो आपका फ़ोन काफ़ी ज़्यादा गर्म होगा और लेग मारेगा और हैंग होगा। तो ये फ़ोन अगर आप नॉर्मल यूज़र हो तो कुछ ज़्यादा नहीं करना चाहते हो, बस नॉर्मल यूज़ करना चाहते हो, ये फ़ोन आपके लिए बेस्ट है, बट बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हो तो ये आपके लिए अच्छा नहीं है दोस्तों। तो यही है फ़ोन का सबसे माइनस पॉइंट दोस्तों। अगर आप लेना चाहते हो तो फ़ोन का प्रोसेसर ज़रूर चेक कर ले कि ये आपके लिए बेस्ट है या नहीं। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो यार, प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो इनको सब्सक्राइब कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, क्योंकि दोस्तों आपको थोड़ा बहुत भी एक्सपायरमेंट मिला होगा इस वीडियो की मदद से, आप थोड़ा बहुत भी इंस्पायर हुए होंगे, क्योंकि आपके कुछ ना कुछ ये वीडियो काम आया ही है अगर आप फ़ोन लेना चाह रहे हो तो। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो पर आखिर तक बने रहने के लिए। तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करके जाना।